नमस्कार दोस्तों, देखिए आज अपन इस वीडियो में बात करेंगे Khushi MT Kit के बारे में। आखिर ये जो Khushi MT Kit है क्या काम करती है, किस प्रकार की समस्याओं से राहत पाने के लिए उपयोग में ली जाती है, उपयोग में लेने के बाद में पेशेंट को क्या क्या इसके फ़ायदे और क्या क्या इसके नुकसान देखने को मिल सकते हैं, तो पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। देखिए यह वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए है। किसी भी मेडिसिन का उपयोग करने से पहले आप doctor की सलाह लें ताकि आपको किसी भी तरह का कोई नुकसान ना हो, और यह वीडियो आपको सिर्फ जागरूक करने के लिए बनाया गया है। देखिए अपन बात करें आखिर Khushi MT Kit क्या काम करती है, तो इसके अंदर देखिए पांच टेबलेट आती है। इसमें जो पहली ऊपर वाली मेडिसिन होती है यह Mifepristone की होती है, जो कि इसके अंदर Mifepristone होता है 200 सौ एम जी के अंदर। बाकी नीचे की जो चार टेबलेट आती है यह Misoprostol की होती है, जिसके अंदर Misoprostol होता है 200 सौ एम सी जी। देखिए अपन बात करें आखिर किस किस तरह की समस्याओं से राहत पाने के लिए इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है, तो यह जो एक एक किट बनाई गई है यह खास तौर पर महिलाओं के लिए है। ये कई बार देखिए महिलाएं प्रेगनेंसी कंज्यूम कर लेती है और बाद में वह अबॉर्शन चाहती है, तो इस टैबलेट का मुख्य उपयोग अबॉर्शन के लिए किया जाता है। मान लीजिए कोई महिला है, उसने प्रेगनेंसी कंज्यूम कर ली है किसी अन्य कारण से और वह चाहती है कि उसका अबॉर्शन हो जाए, तो अबॉर्शन में काम आने के लिए यह जो किट है काम आती है। इसके अंदर जो Mifepristone की टेबलेट है यह आपके यूट्रस की एक्टिविटी को कम करती है, यूट्रस को कॉन्टैक्ट होने से रोकने का काम करती है। बाकी नीचे की जो चार टेबलेट आती है Misoprostol की, यह आपके अबॉर्शन का काम करती है। यदि कोई महिला है गलती से प्रेगनेंसी कंज्यूम कर ली है या फिर उसके प्रेगनेंसी के अंदर किसी तरह की कोई समस्याएं आ गई है जिसके कारण वह अबॉर्शन चाहती है, तो अबॉर्शन के लिए यह जो टेबलेट है काफ़ी ज़्यादा मदद करती है, यानी कि यह जो एक किट बनाई गई है काफ़ी ज़्यादा मदद करती है। अपन बात करें आखिर इस टैबलेट को, यानी कि यह जो किट बनाई गई है इसको लेने के तरीके के बारे में, तो देखिए यह जो ऊपर वाली टेबलेट है Mifepristone की, यह आपको रात को लेनी होती है या फिर आप इसे दिन में भी ले सकते हैं, आप एक टाइम फिक्स कर सकते हैं। उसके 48 घंटों के बाद में देखिए नीचे वाली जो चार मेडिसिन है इनको आप एक साथ लेना होता है। कई बार डॉक्टर्स देखिए इसको लेने का तरीका अलग-अलग बताते हैं, यानी कि दो मेडिसिन अगले दिन लेने के लिए सलाह देते हैं और दो मेडिसिन उसके अगले दिन लेने के लिए सलाह देते हैं। कई बार देखिए ऐसा भी बोलते हैं डॉक्टर्स कि आप दो ओरली ले लीजिए, दो आप इसे वेजाइना के अंदर भी रख सकते हैं। तो इस तरीके से यह जो किट है काम करती है। ज़्यादातर पेशेंटों को चारों टेबलेट एक साथ लेने की सलाह देते हैं ओरली, ताकि उनका अबॉर्शन एक बार में ही हो जाए। कई बार देखिए पेशेंट के कुछ मतलब कि अबॉर्शन ठीक से नहीं हो पाता है तो उनको कई प्रकार की समस्याएं देखने को मिलती हैं। तो यह जो टेबलेट है महिला के अबॉर्शन में काम आती है, यानी कोई महिला है और वह प्रेगनेंसी कंज्यूम कर ली है और वह चाहती है कि उसका अबॉर्शन हो जाए, तो अबॉर्शन करने में यह जो टेबलेट है बहुत ज़्यादा मदद करती है। एग्जाम्पल के तौर पर आपको इसका यूज करने के तरीके के बारे में बताऊं, मान लीजिए कोई महिला है, उसने 10 तारीख को ये मेडिसिन रात के 8 बजे ली, तो आप इस मेडिसिन को 12 तारीख को रात के 8 बजे चारों मेडिसिन एक साथ ले सकते हैं। देखिए doctor की सलाह लेकर आप इसका उपयोग कर सकते हैं, किसी भी तरह का कोई नुकसान नहीं होना चाहिए, इसलिए आप doctor की सलाह के अनुसार ही इस मेडिसिन का उपयोग करें।
यह किट आपको नॉर्मली कहीं पर भी मिल जाती है, लेकिन जब doctor इसे प्रिस्क्राइब करता है तभी आप इसे ले पाते हैं। ऐसे आपको कहीं पर भी यह जो किट है नहीं मिलेगी। doctor की सलाह लेकर आपको इसका उपयोग करना है। अपन बात करें इसको विस्तार से तो देखिए कई बार महिलाओं का जब ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा रहता है तो ऐसी महिलाएं इसका उपयोग नहीं करें जिनको हाइपरटेंशन की समस्याएं रहती है, जिनको ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा रहता है या ब्लड शुगर बहुत ज़्यादा रहता है, जिनको हार्ट की समस्याएं हैं, तो ऐसी महिलाएं इस टैबलेट को लेने से बचें, क्योंकि इस किट को लेने के बाद महिलाओं के बहुत ज़्यादा हेवी ब्लीडिंग होती है तो उनको कई प्रकार की समस्याएं भी देखने को मिल सकती हैं। देखिए जब कोई महिला ऊपर वाली जो मेडिसिन है Mifepristone की इसका उपयोग करती है तो महिला को नोजिया वॉमिटिंग जैसी समस्याएं देखने को मिल सकती है, हेडेक हो सकता है, साथ में उसको देखिए कई बार उसको चक्कर वगैरह भी आने जैसी समस्याएं देखने को मिलती हैं। बाकी नीचे की जो मेडिसिन है इनको लेने के बाद में महिला को बहुत ज़्यादा हेवी ब्लीडिंग देखने को मिल सकती है। तो इस प्रकार के कुछ नॉर्मली आपको साइड इफेक्ट भी देखने को मिल सकते हैं। बाकी मैंने आपको बताया इसको लेने के बाद में बहुत ज़्यादा आपको हेवी ब्लीडिंग देखने को मिलेगी और कई बार इसके चक्कर भी आ सकते हैं, नोजिया वॉमिटिंग की समस्याएं भी देखने को मिल सकती है। तो इस प्रकार कुछ आपको नॉर्मली साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। बिना doctor की सलाह के बगैर आपको इसका उपयोग नहीं करना है ताकि आपको किसी भी तरह का कोई नुकसान का सामना नहीं करना पड़े। यह वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया हूँ। आप किसी भी मेडिसिन का उपयोग करने से पहले doctor की सलाह ज़रूर लें। तो देखिए मैंने आप सभी को इस वीडियो में बता दिया है Khushi MT Kit के बारे में कि आखिर किस तरह की समस्याओं से राहत पाने के लिए इस किट का उपयोग किया जाता है और इस किट का उपयोग करने के बाद में महिला को क्या क्या इसके फायदे और क्या क्या इसके नुकसान देखने को मिल सकते हैं। तो मैंने पूरी जानकारी इस वीडियो में दे दी है। तो यदि आपको इस वीडियो से थोड़ी भी नॉलेज मिली तो आप वीडियो को जरूर से जरूर लाइक कर देना और channel को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना ताकि जब भी हम अगला वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।